उत्तराखंड से बड़ी खबर आ रही है। उत्तराखंड में ग्लेशियर पिघलने से कई लोग लापता बताए जा रहे हैं। एनडीआरएफ की टीमें भी केंद्र सरकार की तरफ से भेजी गई है, लेकिन अभी भी हालात काबू में नहीं दिख रहे हैं। आपको हम बताते हैं कि उत्तराखंड के चमोली जो एरिया है वहां पर रेनी गांव है, जहां से ग्लेशियर का पिघलना शुरू हुआ। उसके बाद इसकी जद में कई लोग आ गए। बताया जा रहा है कि 100 से 200 लोग लापता हो गए हैं। आपको ये भी बताएं कि जहां पर ये ग्लेशियर जो है पिघला है, ग्लेशियर फटा है, ब्रस्ट हुआ है, वहां पर एक पावर प्रोजेक्ट भी चल रहा था, ऋषि गंगा पावर प्रोजेक्ट, और इसको लेकर आशंकाएं ज़्यादा गंभीर हो रही है। बताया जा रहा है कि 200 से ज़्यादा लोग जो हैं अभी तक लापता हैं। ऐसे में खबर ये आ रही है कि केंद्र सरकार की सारी टीम वहां पर भेजी गई है और वायुसेना को अलर्ट पर रखा गया है ताकि हर कीमत पर हर एक को बचाया जा सके। रेस्क्यू टीमें मौजूद है, आईटीबीपी के जवान भी वहीं पर मौजूद हैं। तमाम तरह से कोशिशें जारी है। गृह मंत्री खुद इस चीज़ को देख रहे हैं। गृह मंत्री ने ट्वीट किया है कि वो इस मामले पर नज़र बनाए हुए हैं, मॉनिटरिंग कर रहे हैं और उन्होंने एनडीआरएफ की कई टीमें भेज दी है और गृह मंत्री खुद भी पहुंच चुके हैं और वहां का जायजा ले रहे हैं। क्या कुछ होगा हम आपको बताएंगे, लेकिन फिलहाल की खबर यही कि जिस तरह से ग्लेशियर पिघला है, ऐसे में सभी जो नेता हैं उन्होंने चिंताएं व्यक्त की है। नीतीश कुमार ने भी चिंता व्यक्त की है। उन्होंने भी कहा है कि हम बात करते हैं, अभी हमने सुना है। पीएम के साथ साथ जितने भी बिहार देश के बड़े बड़े नेता हैं सभी ने चिंताएं व्यक्त की है। आपको हम तमाम खबरों से रूबरू कराएंगे। अभी तक के लिए इतना ही। जैसे जैसे अपडेट आएगा हम आपको बताएंगे। आप जुड़े रहिए The HD NEWS के साथ।